नमस्ते है जी, Dhairyawan Healing Science से मैं हूं Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दोस्तों, अगहन मास चालू हो गया है। अगहन बृहस्पत जो कि आज है, बहुत मान्यता है इसकी। सदियों से लोग इस मास में गुरुवार के दिन व्रत करते आए हैं अपने जीवन में सुख समृद्धि शांति के लिए, प्रॉस्पेरिटी के लिए। बेसिकली इस महीने के इस गुरुवार में माँ लक्ष्मी की पूजा होती है। क्यों ना इसका फ़ायदा आप भी उठाएं। इस गुरुवार को आप भी व्रत करें, आप भी पूजा करें, ताकि आपके जीवन में, आपके घर में सुख समृद्धि आए। माता लक्ष्मी की पूजा जिस तरह से होती है, कई विधियां हैं, बहुत सारे कर्मकांड हैं, लेकिन मैं आपको सिखाऊंगा कि आप बहुत सारी चीज़ों में ना पड़ें, केवल व्रत और श्रद्धा काफ़ी है। व्रत और श्रद्धा मतलब कि आपके, आपकी आस्था, आपका विश्वास, आपका श्रद्धा जिस देव देव देवता और देवी के लिए आप रखना चाहते हैं उनके लिए, और व्रत मतलब कि उपवास, पेट का खाली होना, ये दो चीज़ों के साथ आप अगहन बृहस्पत इस व्रत को आप कर सकते हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें आप अपने घर में ला भी सकते हैं, जैसे कि लक्ष्मी पोटली, जैसे कि पायराइट ब्रेसलेट या पायराइट की माला, या फिर प्रॉस्पेरिटी ब्रेसलेट जिसके बारे में मैं अक्सर चर्चा करता हूँ, जैसे कि शंख। शंख इस अगहन बृहस्पत गुरुवार में शंख का होना तो सबसे शुभ मानूंगा मैं। शुभ शंख को आप अपने घर में लेकर आएँ, क्योंकि शंख के अनेकों फ़ायदे हैं जो कि मैंने सिखाए हैं। खाली पेट में शंख बजाना प्राणायाम करने के बराबर है, मतलब कि आप 3 बार शंखनाद करते हैं तो 10 मिनट का प्राणायाम पूरा करते हैं। शंख का वदन करते ही तुरंत आप हाई हो जाते हैं, मतलब कि आपकी पूरी ऊर्जा ऊपर की तरफ आ जाती है, तुरंत आप ध्यान लगा पाते हैं। तो शंख के हज़ारों फ़ायदे हैं। पूजन स्थल में, व्यापार स्थल में रखने के लिए शंख बहुत शुभ होता है, जिससे अपने आप ही सकारात्मक ऊर्जा खींची चली आती है। तो इस Margshirsh Guruwar या सुदर्शा व्रत गुरुवार में, जिसे मैंने अभी आम भाषा में अगहन बृहस्पत हम कहते हैं, इस गुरुवार में बहुत सारे रिचुअल्स हैं जो आप कर सकते हैं। करना ज़रूर। 4 गुरुवार का समय है आपके पास। अपने घर में लक्ष्मी पोटली आप ला सकते हैं। लक्ष्मी पोटली बना करके, लक्ष्मी पोटली की पूजा अर्चना करके अपने तिजोरी में रखें, ताकि माँ लक्ष्मी की कृपा बरसे। दिवाली छूट गया कोई बात नहीं, लेकिन अगहन बृहस्पत में बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। नई चीज़ों को आप खरीदें। अगहन बृहस्पत हर गुरुवार को कुछ ना कुछ नया चीज़ अपने घर पे ज़रूर खरीदें, चाहे वो कोई चांदी का सिक्का हो, चाहे कोई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट हो, चाहे घर में गाड़ी लेनी हो, झाड़ू लेना हो, कोई गुलदस्ता लेना हो, जो भी ज़रूरत का सामान है गुरुवार को ज़रूर लें। इससे प्रॉस्पेरिटी आपके घर में आएगी। जो भी चीज़ आप लेकर के अपने घर में आओगे वो सकारात्मक ऊर्जा के साथ आएगा। भारत, इंडोनेशिया, नेपाल और कई ऐसे देश जहाँ हिंदू संस्कृति को थोड़ा बहुत भी जाना गया है, वहाँ दिवाली से ज़्यादा अगहन बृहस्पत में व्रत किए जाते हैं, क्योंकि हर मास में अपनी अपनी ऊर्जा होती है। मेरा मतलब हर महीने में अपनी अपनी ऊर्जा होती है, क्योंकि सूर्य की दशा हर महीने अलग होती है, तभी तो कभी ठंड, कभी बरसात, कभी गर्मी होता है। सूर्य की ग्रेविटी, चंद्रमा की ग्रेविटी, उसका गुरुत्वाकर्षण का बहुत ज़्यादा महत्व है, बहुत ज़्यादा इफेक्ट है हमारे जीवन में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उस महीने के हिसाब से उन दिनों में आप व्रत करें, ताकि आपके जीवन में सेहत, स्वास्थ्य, emotional health, physical health, financial health, spiritual health सारे ग्रो करें। जो लोग अपनी किसी भी तरह की हीलिंग कर रहे हैं, इस दिन थोड़ा ज़्यादा बैठें, ध्यान करें, पूजा करें, व्रत करें। जो भी माला आपके पास है उससे जाप करें। उस माला जाप करने के बाद लोटे के ऊपर रख लें, उस लोटे का पानी ग्रहण करते रहें। तो ये बहुत सारी प्रक्रियाएं हैं जिससे आप अपने पॉजिटिव एनर्जी को, अपनी कॉस्मिक एनर्जी को, अपने स्पिरिचुअल एनर्जी को अपने अंदर वापस लेते हैं, वेस्ट होने नहीं देते। आसन का प्रयोग ज़रूर करना जो कि मैंने सिखा रखा है। एक वस्त्र जो आप हमेशा अपने ध्यान और पूजा के लिए इस्तेमाल करते हैं उसका प्रयोग ज़रूर करना जो कि मैंने सिखाया हुआ है। जो भी क्रिस्टल आप यूज़ करते हैं, चाहे वो सेवन चक्रा क्रिस्टल हो, चाहे वो स्फटिक हो, चाहे वो कोई भी क्रिस्टल हो, हीलिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, उन्हें आज के दिन में स्पेशली हाथों में लेकर के चार्ज करें। इस पर अपनी पूजा कंप्लीट करने के बाद, अपना जो भी रिचुअल कंप्लीट करने के बाद हाथों में लेकर के इस तरह से चार्ज करें। वो भी मैंने सिखाया हुआ है, तो इस तरीके का प्रयोग करके आप करें। अगहन बृहस्पत के पूरे फायदे को उठाएं। चार हफ्ते का आपके पास समय है, बहुत शुभ बरसेगा। मैं प्रार्थना करूंगा आप सबके लिए। आशा करता हूं कि आज का अध्याय आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं आने वाले अध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते है जी।